Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है 19 मार्च 2022। तो चलिए आज का करंट अफेयर शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली? Option A Punjab, option B Goa, option C Karnataka, option D Assam. देखिए, आम आदमी पार्टी के नेता भगवंत मान ने 16 मार्च 2022 को पंजाब के मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। भगवंत मान पंजाब के सत्रहवें मुख्यमंत्री बन गए हैं। आपको बता दें कि उनका शपथ ग्रहण समारोह शहीद भगत सिंह के खावत खड़गल सॉरी खटकड़ कला में भव्य तरीके से हुआ। भगवंत मान का जन्म जो है वो आपका 17 अक्टूबर 1973 को पंजाब के संगरूर जिले में संगरूर जिले के सतोज गांव में हुआ था। उनके पिता मोहिंदर सिंह सरकारी स्कूल के में विज्ञान के शिक्षक थे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए पंजाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए हाल ही में मार्च 2020 से निलंबित पांच वर्षीय ई पर्यटक वीजा कितने देशों के नागरिकों हेतु तत्काल प्रभाव से प्रभाव से बहाल कर दिया है? Option A 250, option B 210, 220, option C 156, option D 120। देखिए, केंद्र सरकार ने एक बड़ा फैसला लेते हुए हाल ही में मार्च 2020 से निलंबित पांच वर्षीय ई पर्यटक वीजा 156 देशों के नागरिकों हेतु तत्काल प्रभाव से बहाल कर दिया है। सरकार ने देश में कोरोना की स्थिति में सुधार को देखते हुए और वीजा एवं यात्रा प्रतिबंधों में ढील पर विचार करने के बाद यह कदम उठाया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 156। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ऑस्ट्रेलिया और किस देश ने सात साल से अधिक समय पहले पूर्वी यूक्रेन में मलेशियाई एयरलाइन के विमान एम एच सेवनटीन को मार गिराने में रूस को कथित भूमिका को लेकर रूस के खिलाफ कानू, कानूनी कार्रवाई करने का फैसला किया है? Option A Pakistan, option B Netherland, option C चीन, ऑप्शन डी नेपाल। देखिए, ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड ने सात साल से अधिक समय पहले पूर्वी यूक्रेन में मलेशियाई एयरलाइन एयरलाइंस के विमान एम एच सेवनटीन को मार गिराने के रूस के कथित भूमिका को लेकर रूस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का फैसला किया है। साल 2014 में मलेशियाई मलेशिया एयरलाइंस की उड़ान एम एच सेवनटीन पूर्वी यूक्रेन के डोनेट्स्क क्षेत्र में दुर्घटनाग्रस्त हो गई थी। एम एच सेवनटीन विमान एम्स्टर्डम नीदरलैंड एवं कुआलालंपुर मलेशिया के बीच उड़ान भर रहा था। जब विमान पूर्वी यूक्रेन के हवाई क्षेत्र में था तो वो एक मिसाइल से टकरा गया था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी नीदरलैंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर फोर है, वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने देश की कितनी प्रमुख नदियों के कायाकल्प के लिए परियोजना की घोषणा की है? ऑप्शन ए 19, ऑप्शन बी 22, ऑप्शन सी 25, ऑप्शन डी 13। देखिए, केंद्र सरकार ने तेरह प्रमुख नदियों को वानिकी हस्तक्षेप से फिर से जीवंत करने की योजना बनाई है। इसका उद्देश्य संचयी वन क्षेत्र को 7,400 वर्ग किलोमीटर से अधिक बढ़ाना है। केंद्र सरकार ने गंगा को स्वच्छ बनाने के अभियान को मिली शुरुआती सफलता के बाद अब यमुना, नर्मदा, झेलम और महानदी सहित देश की तेरह प्रमुख नदियों के संरक्षण का भी फैसला लिया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी तेरह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत का पहला digital water data bank aquarium किस राज्य में लॉन्च किया गया है? Option A Punjab, option B Bihar, option C Karnataka, option D Jharkhand. देखिए, कर्नाटक की IT मंत्री सी एन अश्वत्थ नारायण ने भारत का पहला digital water data bank aquarium launch किया। डिजिटल वाटर डाटा बैंक विभिन्न संस्थानों से प्राप्त जल डेटा की एक सूची है। यह पानी के विभिन्न पहलुओं के बारे में विश्वसनीय जानकारी प्रदान करता है। यह जल सुरक्षित दुनिया को प्राप्त करने के लिए साक्ष्य आधारित नीतियां और निर्णय लेने में मदद करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी कर्नाटक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने हेतु किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? ऑप्शन ए 10 जनवरी, ऑप्शन बी 15 मार्च, ऑप्शन सी 18 अगस्त, ऑप्शन डी 20 अप्रैल। देखिए, हाल ही में जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस्लामोफोबिया का मुकाबला करने के लिए 15 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस प्रस्ताव को पाकिस्तान द्वारा इस्लामिक सहयोग संगठन की ओर से पेश किया गया था। इस प्रस्ताव को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने पारित किया है, जिसे लेकर भारत द्वारा चिंता व्यक्त की गई है। इस प्रस्ताव संकल्प को 193 सदस्यीय विश्व निकाय द्वारा सर्वसम्मति से अपनाया गया, जो कि मुख्य रूप से 55 मुस्लिम देशों द्वारा प्रायोजित है। प्रस्ताव धर्म और विश्वास की स्वतंत्रता के अधिकार पर जोर देता है तथा वर्ष 1981 के एक संकल्प को दोहराता है, जिसमें धर्म या आस्था के आधार पर सभी प्रकार की असहिष्णुता एवं भेदभाव को समाप्त करने का आह्वान किया गया है। भारत ने एक धर्म को अंतर्राष्ट्रीय दिवस के स्तर पर बढ़ावा दिए जाने के खिलाफ चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि धार्मिक फोबिया के समकालीन रूप बढ़ रहे हैं, जिसमें विशेष रूप से हिंदू, हिंदू विरोधी, बौद्ध विरोधी और सिख विरोधी फोबिया शामिल है। इस्लामोफोबिया शब्द की अंतर्राष्ट्रीय कानून में कोई सहमत परिभाषा नहीं है जो धर्म या विश्वास की स्वतंत्रता के विपरीत है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी 15 मार्च। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में किस देश में हुए राष्ट्रपति चुनाव में इकसठ वर्षीय यून सुक योल ने ली जेई मुइंग को मामूली वोटों के अंतर से हराकर जीत हासिल की है? ऑप्शन ए दक्षिण Korea, option B Japan, option C Malaysia, option D Indonesia. देखिए, हाल ही में दक्षिण कोरिया में हुए राष्ट्रपति चुनाव में इकसठ वर्षीय यून सुक योल ने ली जेई मुइंग को मामूली वोटों के अंतर से हराकर जीत हासिल की है। चुनाव पूर्व सर्वेक्षण के अनुसार दक्षिण कोरिया की सबसे घनी आबादी वाले ग्योंगी प्रांत से पूर्व गवर्नर उदारवादी ले जेई मुइंग और उनके मुख्य प्रतिद्वंदी एवं पूर्व महाअभियोजक यून सुक योल के बीच कांटे की टक्कर थी। विजयी उम्मीदवार राष्ट्रपति पद तथा दुनिया की दसवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के नेता के तौर पर पांच साल का कार्यकाल संभालेंगे। यून सुक योल का जन्म सियोल में हुआ था और जिन और उन्होंने सियोल नेशनल यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की। राष्ट्रपति मून जे इन के शासन के तहत यून ने वर्ष 2019 से वर्ष 2021 तक दक्षिण कोरिया के प्रोसिक्यूटर जनरल के रूप में कार्य किया। दक्षिण कोरिया के मुख्य अभियोजक के रूप में उन्होंने पूर्व राष्ट्रपति पार्क ग्यून हे को दोषी ठहराने में भी प्रमुख निभाई, प्रमुख भूमिका निभाई थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन ए दक्षिण कोरिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, वैश्विक रेटिंग एजेंसी मूडीज ने हाल ही में मौजूदा वित्त वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर के अनुमान को 9.5 प्रतिशत से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? ऑप्शन ए आठ दशमलव एक प्रतिशत, ऑप्शन बी सात दशमलव पांच प्रतिशत, ऑप्शन सी नौ दशमलव एक प्रतिशत, ऑप्शन डी चार दशमलव पांच प्रतिशत। देखिए, वैश्विक रेटिंग एजेंसी मूडीज ने हाल ही में मौजूदा वित्त वर्ष के लिए भारत की वृद्धि दर के अनुमान को 9.5 प्रतिशत से घटाकर 9.1 प्रतिशत कर दिया है। बकौल मूडीज, महंगा ईंधन व उर्वरक सरकारी खजाने पर दबाव डालेंगे और संभावित रूप से नियोजित पूंजीगत व्यय को सीमित कर देंगे। मूडीज के अनुसार 2023 में भारत की विकास दर 5.4 प्रतिशत रहने की संभावना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी 9.1 प्रतिशत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में किस प्रख्यात शिक्षाविद और चाइल्ड केयर विशेषज्ञ का 89 वर्ष की उम्र आयु में निधन हो गया? Option A doctor K K Jha, option B Baba Iqbal Singh, option C Pandit Gopal Krishna, option D है आपका मीना स्वामीनाथन। देखिए, प्रख्यात शिक्षाविद और चाइल्ड केयर विशेषज्ञ मीना स्वामीनाथन, जिन्होंने एकीकृत बाल विकास योजना शुरू करने की सिफारिश करने वाली समिति की अध्यक्षता की थी, का हाल ही में 89 वर्ष की आयु में निधन हो गया है।
वो मोबाइल क्रंच के संस्थापकों में से एक थी और बाल सुरक्षा देखभाल एवं शिक्षा पर यूनेस्को तथा यूनिसेफ के साथ एक अंतर्राष्ट्रीय सलाहकार भी थी। उन्होंने प्री स्कूल बच्चों पर केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड समिति के अध्यक्ष के रूप में report on pre school child 1972 के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिसके परिणाम स्वरूप अंततः आईसीडीएस की स्थापना हुई, जो कि विकासशील देशों में सबसे बड़ी एवं सबसे व्यापक चाइल्ड केयर योजना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी, मीना स्वामीनाथन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में किस राज्य में मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान लॉन्च किया गया है? Option A Assam, option B Karnataka, option C Rajasthan, option D Andhra Pradesh. देखिए, हाल ही में कर्नाटक के हसन में मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान लॉन्च किया गया है। मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का हिस्सा है। इस अभियान का उद्देश्य देश के सभी किसानों को अपनी फसलों का बीमा करने हेतु प्रेरित करना है। इस कार्यक्रम के तहत प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत बीमा लेने वाले प्रत्येक किसान को पॉलिसी के दस्तावेज दस्तावेज उनके दरवाजे पर उपलब्ध कराए जाएंगे। इस अभियान से किसानों और बीमा कंपनियों के बीच सीधा संवाद बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। इस प्रकार यह किसानों व बीमा कंपनियों के बीच विश्वास बनाए रखने का प्रयास है। यह अभियान किसानों को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए प्रेरित करेगा, जिससे जिससे बीमा का कवरेज बढ़ेगा, जिससे कि बीमा का कवरेज बढ़ेगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी कर्नाटक। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.